आज की क्लास में हम स्टार्ट करें। आज हम लोग मध्य प्रदेश के क्वेश्चन डिस्कस नहीं करेंगे, आज हम लोग हिस्ट्री के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, indian history के, क्योंकि एमपी के हमने का, काफी सारी क्लासेस ले चुके हैं इसके पहले। आज हम लोग हिस्ट्री के डिस्कस करेंगे, इतिहास के जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे हम लोग। तो जल्द से लाइव सेशन ज्वाइन कर लें ताकि अपनी क्लास स्टार्ट करें। 2020 जो वर्ष है वो समाप्ति की ओर है, समापन की ओर है, और इसी के साथ इस वर्ष के अंत में कुछ शुभकामनाएं, कुछ खुशियां मिल रही है, कुछ अच्छी चीजें मिल रही हैं, जैसे कि mppsc जो है उसका notification आ चुका है। mppsc का result इसके पहले आया था, लास्ट वीक mppsc का result आया था। इस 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 वीक में लास्ट दो दिन पहले जो है वो mppsc का notification आ चुका है। 11 अप्रैल को एग्जाम है। तो अब जिसने भी तैयारी की होगी पहले से उसके लिए फायदा है। अब जो अब भिड़ेंगे तैयारी करने के लिए उनके लिए थोड़ा सा नुकसान है। हालांकि समय काफी है, लगभग 100 दिन है, काफी समय होता है, लेकिन जो पहले से तैयारी कर रहे हैं वो जो अब तैयारी करेंगे उनके लिए कॉम्पीट करेंगे, ज्यादा कंपटीशन बढ़ाएंगे। तो जल्दी से लाइव सेशन ज्वाइन कर लें। आशा करता हूं कि आप सभी लोग ठीक होंगे और बड़े खुश होंगे जो mppsc का notification आ गया इसलिए। तो जल्दी से लाइव सेशन ज्वाइन कर लें ताकि अपनी क्लास स्टार्ट करें। हम indian history के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, हम इतिहास के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सिलेक्शन के बाद मिलूंगा देशराज, बिल्कुल सिलेक्शन के बाद पार्टी चाहिए रहेगी। देशराज सोनी, जय हिंद जय भारत, गुड इवनिंग। तो जल्द से लाइव सेशन ज्वाइन कर लें, हमारी क्लास स्टार्ट करें आज की लाइव सेशन। अगर मेरी वॉइस आपको क्लियर है, साथ में स्क्रीन विजिबल है, तो हमारी क्लास स्टार्ट करें आज की। वैसे हम काफी लेट हो चुके हैं आज, तो मुझे एक बार थम्स अप करके बता दीजिए कि मेरी वॉइस क्लियर है, साथ में स्क्रीन भी विजिबल है, तो हमारी क्लास स्टार्ट करें आज की। शुभ संध्या आनंद। तो अगर मेरी वॉइस क्लियर है, साथ में स्क्रीन विजिबल है, तो एक बार थम्स अप करके बता दें ताकि हमारी क्लास भी स्टार्ट करें हम। ओके ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास आज की। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, आता है हिस्ट्री का, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Name the Indian who refuse to accept knighthood from British protesting 1919 Jallianwala Bagh massacre. 1919 Jallianwala Bagh नरसंहार के विरोध में अंग्रेजों द्वारा सामंत की उपाधि स्वीकार करने से इनकार करने वाले भारतीय का नाम बताइए। काफी इजी क्वेश्चन है। विश्वेश्वरैया, रविंद्रनाथ टैगोर, आर के नारायण और सुब्बैयर सुब्रमण्यम अय्यर। ठीक है, सभी को मेरी वॉइस क्लियर है तो हमने स्टार्ट कर दिया हमारा आज का सेशन।
काफी इजी क्वेश्चन है। जलियांवाला बाग जो मैसेकर हुआ था, नरसंहार हुआ था, वो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। जनरल डायर ने गोली चलाने के आदेश दिए थे। फिर 19 अक्टूबर 1919 को एक लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक समिति बनती है और उस समिति ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी 379 कैजुअलिटी की। उसके बाद कांग्रेस ने भी मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में एक कमेटी गठित की थी जिसमें पंडित मोतीलाल नेहरू और महात्मा गांधी जी अन्य सदस्य थे। तो इसमें काफी लोगों ने अपनी जो उपाधियां थी वो वापिस कर दी थी सरकार को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को, जैसे कि शंकरन नायर, ये पहले वायसराय के कार्यकारी परिषद एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर थे, उन्होंने उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबरशिप से रिजिग्नेशन दे दिया था, त्यागपत्र दे दिया था। उसके बाद महात्मा गांधी जी, इन्होंने केसर ए हिंद की जो उपाधि थी, पदवी थी, वो वापस कर दी थी। तो इस प्रकार से हुआ था इसमें। तो जो नाइटहुड की उपाधि थी वो किसने लेने से मना कर दिया था? तो ऑलमोस्ट सभी लोग सही जा रहे हैं, सुजीत कुमार बस गलत गए हैं, बाकी सभी लोग सही गए हैं। राइट आंसर है इसका रविंद्रनाथ टैगोर। सभी लोगों ने ऑलमोस्ट सही जवाब दिया है। और राय बहादुर की उपाधि जो है वो जमनालाल बजाज, तहकीकात कमेटी, राय बहादुर की जो उपाधि थी वो जमनालाल बजाज जी ने वापस कर दी थी, केसर हिंद की महात्मा गांधी जी ने। और शंकरन नायर जो है उन्होंने एग्जीक्यूटिव काउंसिल से रेजिग्नेशन दे दिया था। सभी लोगों ने ऑलमोस्ट सही जवाब दिया था, जैसे कि मैं आशा कर रहा था कि सभी लोग सही जवाब देंगे। अगला क्वेश्चन आ गया, which of the following kingdoms was not annexed by East India Company throughout doctrine of lapse. निम्नलिखित में से किस साम्राज्य को ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा विलंब के सिद्धांत द्वारा अधिकार में नहीं लिया गया था? उदयपुर, नागपुर, सतारा या फिर कित्तूर? ये क्वेश्चन भी मैं आशा करता हूं सभी लोग सही जवाब देंगे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या जिसको बोलते हैं विलंब के सिद्धांत, हड़प राज्य हड़प नीति जो कि लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लाई गई थी। सबसे पहला जो किया गया था 1848 में। बी सी डी, अच्छा इसमें सभी लोग स्प्लिट हो गए हैं, सभी लोग विभाजित हो गए हैं इस वाले ऑप्शन में ए बी सी डी के बीच में, उदयपुर, नागपुर, सतारा या फिर कित्तूर। काफी इजी क्वेश्चन था यार ये तो। <clears throat> Kittur, D, C, A, B, सभी ऑप्शन आ गए हैं, डी, ओके। तो सबसे पहले जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत लॉर्ड डलहौजी जिसको अपने ईस्ट इंडिया कंपनी मिलाते वो था सतारा, 1848 में इसको मर्ज कर लेते हैं। उसके बाद जैतपुर संभलपुर 1849 में, जैतपुर और संभलपुर इसको एनेक्स करते हैं ये 1849 में। 1852 में करते हैं उदयपुर को, और नागपुर को करते हैं 1854 में, और एक और इंपॉर्टेंट है झांसी, इसको करते हैं 1853 में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था कितूर। इसको ये एनेक्स्ड नहीं करते हैं, इसको ये अपने अधिकार में नहीं लेते हैं। लॉर्ड डलहौजी लेके आए थे ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का कॉन्सेप्ट, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, और इसमें सभी लोग स्प्लिट हो गए थे। एकता सिंह सतारा बिल्कुल गलत जवाब है, सतारा को सबसे पहले एनेक्स किया था इन्होंने 1848 में। झांसी भी, हाँ मैंने बताया झांसी भी एनेक्स किया था 1853 में, ऑप्शन में नहीं है, हालांकि मैंने बता दिया आप लोगों को। सबसे पहले सतारा किया था, फिर जैतपुर संबलपुर 1849, फिर उदयपुर 1852, फिर झांसी 1853 और लास्टली नागपुर 1854। इसमें कितूर शामिल नहीं था। और अगला क्वेश्चन पूछो आप लोगों से, अगर सहायक संधि जो था वो कॉन्सेप्ट किन्होंने लेके आया था? सहायक संधि ये लेके आए थे वेलेजली ने। सबसे पहले इसमें कौन शामिल हुआ था, ये ऑप्शन बता दीजिए आप मुझे। अब सहायक संधि सबसे पहले वेलेजली लेके आए थे, हालांकि फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने कोशिश की थी लाने की, लेकिन वो इतने ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाई। सहायक संधि जो वेलेजली लेके आए थे वो काफी अच्छी साबित हुई थी उनके लिए। सबसे पहले कौन सा किया था इन्होंने सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य कौन सा था? मैं आप लोगों को ऑप्शन दे दूं, हैदराबाद, सेकंड ऑप्शन है आपके सामने मैसूर, थर्ड ऑप्शन है अवध, और लास्ट ऑप्शन दे देता हूं मैं आप लोगों को फोर्थ ऑप्शन पेशवा। हैदराबाद, हैदराबाद लॉर्ड वेलेजली, ठीक है, हैदराबाद, अवध, आनंद कुमार अवध, ठीक है, राजेंद्र सिंह अवध, अवध सिमरन हैदराबाद। सबसे पहले सहायक संधि स्वीकार की थी हैदराबाद ने 1798 में। सेकंड नंबर पे मैसूर 1799 में, उसके बाद मैसूर के बाद तंजोर 1799 में, फिर अवध 1801, 1801, फिर पेशवा बरार 1803 और लास्ट, लास्ट में आता है अपना ग्वालियर सिंधिया 1804, 1804। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं ये। इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर था कितूर।
अब बढ़िया तैयारी बिल्कुल चरम सीमा पर होनी चाहिए अब, क्योंकि अब एग्जाम आ चुकी है अप्रैल में। The ruler of India during Nadir Shah invasion was, Nadir Shah के आक्रमण के समय भारत के शासक थे आलमगीर सेकंड, अहमद शाह, मोहम्मद शाह या फिर फर्रुख सियर। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। नादिर शाह के आक्रमण के समय कौन से रूलर रूल करते थे? ये मुगल बादशाह की बात चल रही है, मुगल डायनेस्टी की, उसमें कौन से शासक थे? आलमगीर सेकंड, अहमद शाह, मोहम्मद शाह या फिर Farrukh Siyar? Ahmad Shah, Mohammad Shah, C, B, Ahmad Shah, B, B C, B C के बीच में जा रहे हैं सभी लोग। Mohammad Shah, B, C, Akanksha C, Satyendra C, okay, C, Mohammad Shah. इस क्वेश्चन का राइट आंसर था मोहम्मद शाह। इनके टाइम पर नादिर शाह जो था एक पर्सियन या ईरानियन रूलर था जिनको ईरान का नेपोलियन कहते हैं। इन्होंने आक्रमण किया था 1739 में, और इनके बीच में होता है द बैटल ऑफ करनाल या फिर करनाल का युद्ध सत्रह सौ उनचालीस में होता है। और उस टाइम पर मुगल बादशाह थे मोहम्मद शाह। 1719, आई थिंक 1719 से लेकर के 1748 तक इनका रैम रहता है, इनका साम्राज्य रहता है। उस टाइम पर ये मोहम्मद शाह थे 1719 से लेकर के 1748 तक ये मुगल बादशाह रहते हैं। सिंहासन ले गया था, हाँ मयूर सिंहासन तख्ते ताऊ जिसे कहते हैं वो भी ले गया था नादिर शाह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था मोहम्मद शाह। करनाल का युद्ध भी होता है इनके बीच में, नादिर शाह जिसे ईरान का नेपोलियन कहते हैं, उनके बीच में 1739 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, तो आता हमारे सामने स्क्रीन पर, the highest judicial officer in the sultanate was called. सल्तनत में उच्चतम न्यायिक अधिकारी को क्या कहा जाता था? काजी उल कजात, दावीर ए खास, दीवान ए रिसालत या फिर वजीर। गोल्डन सिंहासन ले गया था, हाँ ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। सल्तनत काल के समय की बात चल रही है, एडमिनिस्ट्रेटिव कुछ टर्मिनोलॉजीज थी उस टाइम पर, तो उसमें जो न्यायिक अधिकारी जुडिशियल ऑफिसर्स को क्या कहते थे? हाईएस्ट जुडिशियल ऑफिसर या उच्चतम न्यायिक अधिकारी। काफी इजी क्वेश्चन है ये तो, और इनमें से क्वेश्चन पूछते हैं, लास्ट टाइम भी पूछा गया था, 2019 में पूछा गया था, 2018 में आया था। सी श्योर, दीवान ए रिसालत, ओके।
दबीर ए खास, काजी उल कजात या फिर वजीर ए, पंकज अंजर, मोहित चतुर्वेदी, दो लोगों ने सही जवाब दिया। शिवानी ने भी सही जवाब दिया, विशु मीना, ठीक है, सही जवाब है। काजी उल कजात कहते थे सल्तनत में उच्चतम न्यायिक अधिकारी को। सुल्तान के बाद में सबसे हाईएस्ट पोस्ट थी जुडिशियल ऑफिसर के रूप में। वजीर जो था वो प्रधानमंत्री था उस टाइम पर, या फिर राजस्व जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट था उसका सबसे हाईएस्ट ऑफिसर। दाबिर एक खास जो है वो दानिश ए इंसा, अगर आप लोगों ने सुना होगा, एक पत्राचार विभाग होता था, करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट था, उसके जो हेड कहलाते थे वो कहलाते थे दाविर ए खास। दीवान ए रिसालत जो है वो धर्म विभाग या फिर अपीली विभाग, जो अगर किसी ने नीचे वाले काजी ने कुछ फैसला सुनाया है तो उसकी अपील आप दीवान ए रिसालत के पास कर सकते थे। ये अपीली विभाग या फिर धर्म विभाग का प्रमुख के रूप में काम करता था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था काजी उल कजात, सल्तनत काल में सबसे हाईएस्ट जुडिशियल ऑफिसर, सबसे उच्चतम न्यायिक अधिकारी कहलाता था। अगला क्वेश्चन देखें तो आता है, काफी इजी क्वेश्चन है ये तो। The only conquest of Ashoka made after the become king in mention in which of his edicts. राजा बनने के बाद अशोक की एकमात्र जीत का उल्लेख उनके किस अध्यादेश में किया गया है? Rock edict second, rock edict first, rock edict thirteen या फिर रॉक एडिक्ट ट्वेल्व। राधे राधे बजेंद्र। काजी उल कजात, प्रतीक्षा बिल्कुल सही जवाब है। The only conquest of Ashoka made after the became king in mentioned in which of this edict? C, काफी इजी क्वेश्चन है तो ऑलमोस्ट सभी लोग सही देंगे इस क्वेश्चन का जवाब। कविता डी, केवल एक गलत जवाब आया अभी तक, बाकी सभी आ रहे सही। ब्रजेंद्र भी ए पे गए, बंटी है गलत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था जो कलिंग युद्ध है, जो कलिंग बैटल हुई थी उसका वर्णन लिखा हुआ है। ये सिंपल सा ये पूछना चाह रहे हैं, कलिंग युद्ध का वर्णन किस रॉक एडिक्ट में किया गया है, किस अध्यादेश में किया गया है या किस शिलालेख में किया गया है? शिलालेख नंबर तेरह, ओके, रॉक एडिक्ट थर्टीन, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था रॉक एडिक्ट थर्टीन में इनके कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है और इनका फिर हृदय परिवर्तन के बारे में बताया है। वॉर ऑफ साउंड से वॉर ऑफ धम्म का जो परिवर्तन हुआ था वो बताया था इन्होंने रॉक एडिक्ट थर्टीन में। हालाँकि जो भेरू घोष की जगह धम्म घोष जिसको बोलते हैं, वॉर ऑफ साउंड से वॉर ऑफ धम्म का जो व्याख्या की है वो की है रॉक एडिक्ट 4 में। फर्स्ट वाले में पशु बलि की निंदा, सेकंड वाले में पशु और मानव की चिकित्सा व्यवस्था के बारे में बताया है, थर्ड वाले में बताया गया कि जो उच्च अधिकारी है, हाईएस्ट ऑफिसर्स है, वो हर 5 वर्ष पे राजकीय दौरे पर जाए। फोर्थ वाले में साउंड ऑफ वॉर से साउंड ऑफ धम्म या भेरू घोष से धम्म घोष की व्याख्या की गई है। इस प्रकार से टोटल 13 शिलालेख है, 13 रॉक एडिक्ट है, जिसमें से रॉक एडिक्ट 13 वाला जो है वो उनकी एकमात्र जीत, जो कलिंग युद्ध हुआ था उसके बाद उनका हृदय परिवर्तन हुआ था, उसके बारे में वर्णन करता है। तो काफी इजी क्वेश्चन था ये तो। अगला क्वेश्चन भी इजी है थोड़ा सा। To whom is the Gayatri Mantra dedicated? Gayatri Mantra किससे समर्पित है? Marut, storm god, Savitri a solar deity, Som god of intoxicating juice, या फिर सूर्य सन। mppsc 2020 की स्ट्रेटेजी की वीडियो, अच्छा ठीक है, बिल्कुल लेकर आएंगे हम 100 डेज की स्ट्रेटेजी का वीडियो। बी 14 शिलालेख है शायद, हाँ सो, सोम, ये तो काफी इजी क्वेश्चन था यार। गायत्री मंत्र किसे समर्पित है? Marut, storm god, Savitri a solar deity, Som god of intoxicating juice, या फिर सूर्य सन, सूर्य को। अगर आपने ऋग्वेद सुना हो, ऋग्वेद, तो ऋग्वेद के जो तीसरा मंडल है, तीसरा मंडल जो है वो विश्वामित्र ने लिखा है। तीसरे मंडल में एक गायत्री मंत्र है जो कि सावित्री ए सोलर डायटी, सौर देवता सावित्री को समर्पित है, जो कि एक सूर्य देवता ही है, लेकिन एक्चुअल में सावित्री अगर ऑप्शन में सन भी है और सावित्री है तो राइट आंसर होगा सावित्री, और अगर सावित्री ऑप्शन में नहीं है तो सन पे भी टिक कर सकते हैं, लेकिन बी जो है वो एक्यूरेट इसका आंसर होगा। <coughs> सॉरी, गायत्री मंत्र विश्वामित्र के द्वारा रचित जो ऋग्वेद का तीसरा मंडल है वो गायत्री मंत्र बताता है, और गायत्री मंत्र जो है वो सावित्री सोलर डायटी या सौर देवता को समर्पित है। इसका राइट आंसर था बी। काफी कम लोग सही गए थे इस क्वेश्चन पर, ऑलमोस्ट सभी लोग डी पर जा रहे थे, सन सूर्य को, जबकि वो सावित्री है। <coughs> ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था बी सावित्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर हम लोग।
After the death of Prophet Muhammad his political authority was transferred to. पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु के बाद उनके राजनीतिक अधिकार को इन्हें स्थानांतरित कर दिया गया। अब्बासिदिस, फातिमिद, उम्मा या फिर उम्मयाद। कंफ्यूज हो गए थे, कोई बात नहीं वेदिका, यहां पर कंफ्यूज हो जाओ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन mppsc जब आप एग्जाम दे रहे होंगे तब कंफ्यूज मत होना। क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िए, उसके बाद जवाब दीजिए। डी सी, पैगंबर मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद उनके जो राजनीतिक अधिकार है, पॉलिटिकल अथॉरिटीज जो थी, पॉलिटिकल राइट्स, तो वो किसको ट्रांसफर कर दिए गए? अब्बासीद या फिर फातिमीद, उम्मा या फिर उम्मयाद। आठ जून उन छह सौ बत्तीस, आठ जून छह सौ बत्तीस सीई कॉमन एरा को इनकी डेथ होती है। उसके बाद ये तय नहीं कर पा रहे थे कि जो उनके पॉलिटिकल अथॉरिटी है वो किसको ट्रांसफर करे, तो फिर दो दल बन गए थे, सुन्नी और शिया। तो जो सुन्नी तो थे उन्होंने <coughs> अबू बकर उम्मा को अपना जो अगला नेता चुना था, अबू बकर या जिसे बोलेंगे उम्मा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था उम्मा। और सिया जो दल था उन्होंने अपने नेता के रूप में चुन लिया था अली को, लेकिन सिया जो था वो काफी कम मात्रा में है, जो मेजोरिटी है अभी अभी वर्ल्ड में मुस्लिम्स की वो सुन्नी के रूप में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था उम्मा। जो पॉलिटिकल अथॉरिटी है वो ट्रांसफर हो गई थी उम्मा को अबू बकर के रूप में। ठीक है, तो फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन हम लोग। तो आता है स्क्रीन पर, after Tamil next oldest literature of the language of Dravidian families. Tamil के बाद द्रविड़ परिवार की भाषाओं में से सबसे प्राचीन है कन्नड़, हिंदी, मराठी या फिर तुलु। मदीना में, हाँ गुड इवनिंग। ठीक है, तमिल के बाद द्रविडियन फैमिली की सबसे ओल्डेस्ट लिटरेचर या सबसे पुरानी भाषा, प्राचीन भाषा कौन सी है? टेस्ट सीरीज के बारे में इंफॉर्मेशन दे दीजिए। टेस्ट सीरीज जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, चाहे वो mppsc मेंस के लिए हो चाहे वो प्री के लिए हो। आप Kautilya Academy ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उस पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, या फिर www.kautilyaacademy.in पर जाकर आप जानकारी देख सकते हैं। तो स्टार्ट हो चुकी है टेस्ट सीरीज, काफी नॉमिनल प्राइस में है।
तमिल के बाद सबसे प्राचीन लैंग्वेज। ऑलमोस्ट सभी लोग सही जा रहे हैं इस क्वेश्चन पे, ए, ठीक है, ऑलमोस्ट सभी लोग सही जा रहे हैं। कन्नड़ जो है वो सबसे तमिल के बाद सबसे ओल्डेस्ट लिटरेचर या ओल्डेस्ट लैंग्वेज है द्रविड़ फैमिली की, कन्नड़। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था द्रविडियन लैंग्वेज। ए, ए, ठीक है, सभी लोग सही गए थे। हालांकि उसमें सारी की सारी जो है वो तमिल सॉरी द्रविडियन फैमिली की लैंग्वेजेस नहीं है, एक हिंदी, मराठी, कन्नड़ और तुलु जो है वो द्रविडियन फैमिली की लैंग्वेज लिटरेचर थे। तो सभी लोगों ने I think तुक्का लगाया होगा इस क्वेश्चन पे। तो the Buddhist text Visuddhimagga was written by, बौद्ध पाठ्य विशुद्धि मग्ग इनके द्वारा लिखा गया था, नागसेन, बुद्ध घोष, नागार्जुन या फिर अश्वघोष। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। विशुद्ध मग्ग, विशुद्ध मग्ग जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? नागसेन, बुद्ध घोष, नागार्जुन या फिर अश्वघोष। तृप्ति कन्नड़, ठीक है, ए I think Kanishka के दरबार में थे सभी के सभी लगभग, बुद्ध घोष, नागार्जुन, अश्वघोष। और नागार्जुन की जो फेमस बुक है वो है माध्यमिक सूत्र। इसमें इन्होंने सबसे पहले सापेक्षता का सिद्धांत दिया था नागार्जुन। अश्वघोष के द्वारा लिखी गई बुक का नाम है बुद्ध चरित, जिसे बौद्ध धर्म की रामायण कहते हैं, रामायण ऑफ बौद्ध धर्म। और जो विशुद्धि मग्ग बुक है ये लिखी गई थी बुद्ध घोष के द्वारा। राइट आंसर था बी। काफी कम लोगों ने सही जवाब दिया था, सभी लोग सी डी सी डी पर जा रहे थे, लेकिन जो अश्वघोष है उनके द्वारा बुद्ध चरित लिखी गई है, बुद्ध चरित ये लिखी गई थी बुक अश्वघोष के द्वारा, जिसे बौद्धों की रामायण कहते हैं। लेकिन जो ये वाली बुक है विशुद्धि मग्ग, ये लिखी गई थी बुद्ध घोष के द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, राइटर्स में से क्वेश्चन पूछते हैं और ये तो एंशिएंट राइटर्स है तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला question, who among the following founded the Hindu college in 1817? निम्नलिखित में से किसने 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी? देवेंद्रनाथ टैगोर, मृत्युंजय विद्यालंकर, डेविड हरे या फिर राजेंद्र प्रसाद।
एमपीएसआई के कोर्स में आप क्यों नहीं पढ़ा रहे? ओके शिव शर्मा, सभी के अलग अलग डिपार्टमेंट बटे हुए हैं फिलहाल तो। विजय कुमार ए बी, बुद्ध गोष्ठी के तृप्ति हो गया, उसका आंसर हो गया। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके सामने। Who among the following founded the Hindu college in 1817? 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो इसका राइट आंसर जो है वो अभी तक किसी ने भी नहीं दिया है। मोहित पांडे जी सही आए बिल्कुल, अर्जुन भी ठीक है, विशु भी ठीक है, डेविड हरे, अमय शाह ठीक है। 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना होती है, जो डेविड हरे थे, इसके फाउंडर, फाउंडिंग पर्सन थे डेविड हरे। इसके अलावा राजा राममोहन राय, देवेंद्र नाथ ये भी इसमें शामिल थे, देवेंद्र, देवेंद्र कांत दास ये भी इसमें शामिल थे। देवेंद्र नाथ टैगोर नहीं बोल रहा हूं मैं, देवेंद्र नाथ कांत जो थे वो इसमें शामिल थे, फाउंडिंग मेंबर्स में से थे, लेकिन जो एक्चुअल में थे वो डेविड हरे थे। <coughs> इन्होंने देखा था कि इंडिया में जो है वो सिविल सर्विसेज थोड़ा सा इंग्लिश लैंग्वेज को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने एक हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। कहां पर? कलकत्ता में, कलकत्ता में, कलकत्ता में स्थापना की थी इन्होंने, डेविड हरे ने एक हिंदू कॉलेज की, जो कि वर्तमान में हिंदू स्कूल के नाम से फेमस है। 1817 में खोला गया था ये। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर काफी कम लोगों ने दिया था, सभी लोग ए पर जा रहे थे, ए बी ए बी। ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, मैं ऐसी आशा करता हूं कि 100% लोग सही जवाब देंगे इसका। On what basis had the time span of Harappan civilization now been fixed between 2300 BC and 1715 BC? किस आधार पर 2300 बीसी और 1750 बीसी के बीच हड़प्पा सभ्यता का समय तय किया गया था? 100% लोगों ने सही जवाब देना चाहिए इसका। तृप्ति बी मृत्युंजय गलत जवाब था उसका, उसका राइट आंसर था डेविड हरे। विकास हेलो, काफी लेट आए हैं आप, पर फिर भी स्वागत है आपका। कबीर सिंह ए, श्रद्धा ए, ठीक है, सबसे पहले चार्ल्स मेसन ने 1826 में बताया था कि इस जगह पर एक सिविलाइजेशन हो सकती है। उसके बाद 18 आई थिंक 63 में, अठारह में सबसे पहला पेलियोलिथिक टूल खोजा था रॉबर्ट ब्रूस फुट ने मैसूर मद्रास के पास में। रॉबर्ट्स सॉरी रॉबर्ट ब्रूस फुट ने 1863 में सबसे पहली भारत की पुरापाषाण संस्कृति के अवशेष खोजे थे। उसके बाद फिर जॉन मार्शल के नेतृत्व में जब राजा सॉरी दयाराम साहनी जी जो है वो खुदाई कर रहे थे, तब उन्हें 1921 में एक सिविलाइजेशन मिली, एक हड़प्पा नगर मिला और उसी के नाम पर इसका नाम हड़प्पन सिविलाइजेशन रखा गया, सबसे पहले नगर खोज के कारण। इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं इसको, सिंधु घाटी सभ्यता। ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन थी ये, कांस्य युगीन सभ्यता। तो इसका जो टाइम पीरियड पता करते हैं वो पता करते हैं radio carbon dating C fourteen, radio carbon dating C fourteen. इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। सभी लोगों ने ऑलमोस्ट सही जवाब दिया था, एक दो लोगों को छोड़कर, बाकी 95% सही था। मद्रास पल्लावरम में, हाँ, रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट ने एक सबसे पहला पेलियोलिथिक टूल खोजा था <coughs> मद्रास। हड़प्पा रावी नदी किनारे, हाँ सिमरन, हड़प्पा जो है वो रावी नदी किनारे है और मोहनजोदाड़ो सिंधु नदी के किनारे है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था radio carbon dating C fourteen के द्वारा पता लगाते हैं। अगला क्वेश्चन देखें तो आता है स्क्रीन पर हमारे, which among the following ruler Muslim ruler struck coins stamp with the image of goddess Lakshmi. निम्नलिखित मुस्लिम शासक में से किसने देवी लक्ष्मी की आकृति छापकर सिक्कों को मुद्रित किया था? मोहम्मद गजनवी, इल्तुतमिश, मोहम्मद गोरी या कुतुबुद्दीन ऐबक। एसएससी की तैयारी भी होती है अनिल सिंह। क्लास का टाइम शाम को छह से सात तक है, डेली लाइव आते हैं हम। श्रद्धा दुबे, मोहम्मद गोरी, ओके। सबसे पहले मुस्लिम शासक जिन्होंने देवी लक्ष्मी की आकृति छापकर सिक्कों को मुद्रित किया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? ए और सी पर जा रहे हैं सभी लोग, मोहम्मद गजनवी और मोहम्मद गोरी। महमूद गजनवी, मोहित चतुर्वेदी सी, ठीक है, करेक्ट है। मोहम्मद गोरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। ऑलमोस्ट 80% लोगों ने सही दिया था, कुछ लोग ए पर भी गए थे, अभी बी भी स्टार्ट हो गया आना, लेकिन राइट आंसर था मोहम्मद गौरी।
गौर साम्राज्य। 1173 में राजा बनते हैं। उसके बाद तराइन का फर्स्ट वार, तराइन का सेकंड वार होता है, चंदावर का युद्ध होता है इनके बीच में फिर, और 1206 के आसपास इनकी डेथ हो जाती है। तो यही व्यक्ति थे जिन्होंने देवी लक्ष्मी की आकृति को सिक्कों के ऊपर डाला था। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये भी। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। Who is the author of the most important biography of Chaitanya bearing the title Chaitanya Charit Amrita? Chaitanya की सबसे महत्वपूर्ण जीवनी का लेखक कौन है जिसमें चैतन्य चरित अमृता का शीर्षक है? कृष्णदास कविराज, जयानंद, वृंदावन दास या फिर नरहरि। अगला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, चैतन्य चरित अमृता के लेखक कौन है? ये चैतन्य महाप्रभु की बात चल रही है जो कि लगभग 15वीं शताब्दी फिफ्टीन सेंचुरी के एक स्कॉलर थे, एक संत थे। सी डी, अच्छा, चैतन्य भागवत एक और बुक थी, चैतन्य भागवत, इसमें भी इनकी बायोग्राफी है, ये किन्होंने लिखी है? और चैतन्य मंगल, चैतन्य मंगल ये भी एक बायोग्राफी है चैतन्य महाप्रभु की, ये किन्होंने लिखी है? सी मोहम्मद गोरी, ठीक है, वो क्वेश्चन हो गया हमारा। गॉडेस लक्ष्मी को कॉइन किया था उन्होंने, मोहम्मद गोरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया है, चैतन्य महाप्रभु की कई सारी बायोग्राफीज लिखी अलग अलग राइटर्स ने, तो सबसे फेमस जो है चैतन्य चरित अमृता, वो किसने लिखी है, उसके ऑथर कौन है? कृष्णदास कविराज, जयानंद, वृंदावन दास या फिर नरहरि। ए राइट, ठीक है, A, A hundred percent A, Kaviraj, D, ठीक है, अर्जुन गुर्जर ए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था कृष्णदास कविराज, ए। सभी लोगों ने ऑलमोस्ट सही जवाब दिया था, कुछ लोग डी पर भी गए थे जो कि गलत जवाब है। देशराज। कृष्णदास कविराज ने लिखी है चैतन्य चरित अमृता, जो कि सबसे फेमस बायोग्राफी है चैतन्य महाप्रभु की, और ये लिखी थी इन्होंने लगभग 1557 के अराउंड में बंगाली लैंग्वेज में, बंगाली भाषा में, बंगाली लैंग्वेज में लिखी थी इन्होंने। और जो मैंने आपको सेकंड ऑप्शन दिया था चैतन्य भागवत, ये भी एक बायोग्राफी है चैतन्य महाप्रभु की, और ये लिखी है वृंदावन दास ने। और अब मुझे कमेंट करके बताइए आप, चैतन्य मंगल ये बायोग्राफी चैतन्य महाप्रभु की किसने लिखी है?
चैतन्य चरित अमृता जो है वो लिखी है कृष्णदास कविराज जी ने 1557 में बंगाली लैंग्वेज में। उसके बाद चैतन्य भागवत जो है वो भी बंगाली लैंग्वेज में लिखी थी वृंदावन दास ने। मेरा क्वेश्चन है चैतन्य मंगल ये बायोग्राफी जो है वो किसने लिखी है? साइंस एंड टेक के लिए एनसीईआरटी या फिर Kautilya Academy का नोट जो है वो आप रिफर कर सकते हैं। कृष्णदास कविराज, ठीक है, वो क्वेश्चन हो गया हमारा। <coughs> रिलेश, रितेश क्या है? चैतन्य मंगल ये लिखी थी, अभी तक किसी ने नहीं जवाब दिया इसका। वृंदावन दास ठीक था वो तो। लोचन दास ये वाली बुक लिखी है वृंदावन, सॉरी चैतन्य मंगल ये लिखी है लोचन दास जी ने, और चैतन्य भागवत लिखी है वृंदावन दास, और चैतन्य चरित अमृता लिखी है कृष्णदास कविराज। ठीक है, अगला देखते हैं हम क्वेश्चन तो आता है हमारे सामने स्क्रीन पर। ये भी एक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है। Who among the following wrote their own memories? Akbar, Humayun, Jahangir. Select the correct answer using the codes given below. निम्नलिखित में से किसने अपनी यादें लिखी है? अकबर, हुमायूं या फिर जहांगीर? नीचे दिए गए कोड का उपयोग कर सही उत्तर का चयन करें। एक एंड दो only, one two and three, three only या फिर two and three. MP police की तैयारी होती है क्या सर जी? बिल्कुल, कांस्टेबल के आ चुकी है क्लासेस, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप Kautilya Academy ऐप पर जाकर देख लीजिए या फिर www.kautilyaacademy.in पर जाकर आप देख सकते हैं, उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। स्टार्ट हो चुकी classes. Who among the following wrote their own memories? और अब तो ऑफलाइन क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली है, परमिशन मिल चुकी है। अब जो जो पूछता था ऑफलाइन क्लासेस का उन सबको बता दूं मैं, ऑफलाइन क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली है, नेक्स्ट वीक तक हो जाएगी। Vijay Kumar Sharma A, Richard D, ठीक है। मतलब सिंपल सा पूछ रहा है यहाँ पर, ऑटोबायोग्राफी इनमें से किस किस रूलर ने लिखी है? ऑटोबायोग्राफी डी शायद, निशा, ठीक है, फतुवात ए जहांगीरी, अकबरनामा अबुल फजल, वृंदावन दास, ओके, 14 का ए, 1 और 2, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग, सबसे पहले स्टार्ट किया था ऑटोबायोग्राफी लिखने का प्रचलन बाबर ने, बाबरनामा के साथ। उसके बाद फिर हुमायूं जो है उनका हुमायूं नामा बुक लिखी है उनकी बहन गुलबदन बेगम ने, हुमायूं नामा। उसके बाद उनके बेटे आते हैं अकबर। अकबर की जो बायोग्राफी लिखी थी वो लिखी थी अबुल फजल ने। तो ये दोनों ऑप्शन नहीं है। यहाँ पूछ रहे हैं ऑटोबायोग्राफी की। ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जहांगीर के द्वारा, तुजुक ए जहांगीरी, अपने ग्रेट ग्रैंडफादर मतलब बाबर के इन्होंने नक्शे कदम पर चले और अपनी खुद की बायोग्राफी लिखी थी, ऑटोबायोग्राफी, जिसे कहते हैं तुजुक ए जहांगीरी। जैसे बाबरनामा लिखी थी बाबर ने, वैसे ही जहांगीर ने भी लिखी थी तुजुक ए जहांगीरी। तो right answer is C, 3 only, केवल 3। काफी कम लोगों ने सही जवाब दिया था इसका। सिविल जज की क्लास शुरू हुई क्या? सिविल जज की भी शायद क्लास स्टार्ट हो गई, आप एक बार देख लीजिए जाकर ऐप पर। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, हाँ हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, अकबर नामा अबुल फजल और बाबर नाम, बाबर नामा ये लिखी थी बाबर ने खुद ने, और इसका अनुवाद किया था खान अब्दुल गफ्फार खान ने। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था जहांगीर, इनमें से जहांगीर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें तो आता है स्क्रीन पर, Who among the following Pallava king built the Kailasnath temple at Kanchi? निम्नलिखित पल्लव राजाओं में से किसने कांची में कैलाशनाथ मंदिर बनाया था? Nandivarman first, Parameshwar Varman second, Narasimha Varman second या फिर नरसिंह वर्मन फर्स्ट। हुमायूं जहांगीर गलत जवाब था उसका। तृप्ति हुमायूं ने नहीं लिखी है अपनी ऑटोबायोग्राफी, हुमायूं की लिखी थी गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा। जहांगीर की बुक का नाम है तुजुक ए जहांगीरी। mppsc प्री और मेंस की फीस आप एक बार ऐप पर जाकर देख लीजिए, मुझे एग्जैक्टली इतना नहीं आए, उनके बारे में आइडिया है, एक बार आप ऐप पर जाकर देख लीजिए। C C C C Narasimha Varman second, okay ठीक है, सभी लोग लगभग सही जा रहे हैं। ए पर भी गए हैं कुछ लोग, बी पर भी गए हैं, डी पर भी। Rinika D right option is right, Narasimha Varman first, okay. Narasimha Varman first ने बनाया था सप्त पेगोडा, एकाश्व मंदिर या जिन्हों बोलते हैं रथ मंदिर, तो ये ऑप्शन तो नहीं है।
नरसिंह वर्मन सेकंड, ओके। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी, नरसिंह वर्मन सेकंड ने बनाया था कांची में कैलाशनाथ मंदिर, कैलाशनाथ टेम्पल एट कांची। इसके अलावा महाबलीपुरम का जो शोर टेम्पल है, शोर मंदिर है, वो भी इन्होंने ही बनवाया था नरसिंह वर्मन सेकंड ने। नरसिंह वर्मन सेकंड के टाइम पर ही जो अरब्स थे उन्होंने इन्वेजन स्टार्ट कर दिया था इंडिया पर, और इनके पास राजा, राजा सिंह, आगम प्रिय, इस टाइप से उपाधियां, कई सारी उपाधियां थी इनके पास। नरसिंह वर्मन सेकंड इन्होंने बनवाया था ये। नंदी वर्मन, नंदी वर्मन ने बनाया था मुक्तेश्वर मंदिर, मुक्तेश्वर टेम्पल कांची का, और इसके अलावा वैकुंठ पेरुमाल टेम्पल, वैकुंठ पेरुमाल मंदिर नंदी वर्मन फर्स्ट के द्वारा बनाया गया था, मुक्तेश्वर टेम्पल और वैकुंठ पेरुमाल टेम्पल। और जो नरसिंह वर्मन सेकंड है इन्होंने बनाया था कांची का कैलाशनाथ मंदिर और महाबलीपुरम या मामल्लपुरम का शोर टेम्पल। नरसिंह वर्मन प्रथम रथ मंदिर, जिन्हें सप्त पेगोड़ा या फिर एकाश्म मंदिर भी कहते हैं, ये बनाए थे नरसिंह वर्मन प्रथम ने। और पल्लव किंग्स के द्वारा ही जो द्रविडियन आर्किटेक्चर थी इसकी शुरुआत होती है, द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत होती है पल्लव किंग्स के द्वारा, पल्लव राजाओं के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था सी। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था सी और डी के बीच में, पर ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजिंग होना भी चाहिए। नरसिंह वर्मन कौन सा वाला तृप्ति, फर्स्ट या second? Where was the Justice Party started? Justice Party कहां शुरू हुई थी? बिहार, पंजाब, केरला या फिर तमिलनाडु? जस्टिस पार्टी 1914 के आसपास स्टार्ट होती है, 1914 के। तृप्ति नरसिंह वर्मन है तो वो कौन सा है, सेकंड या फर्स्ट? नोट्स कैसे मिलेंगे? ठीक है, आप साइट पर जाके देख ले एक बार, www.kautilyaacademy.in या फिर Kautilya Academy के ऐप पर जाकर देखिए, आपको उस पर सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। मैं एक्चुअली सारी इंफॉर्मेशन नहीं देख पाता हूं तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा, एक्यूरेट जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको नहीं गाइड कर पाऊंगा, तो आप जाकर एक बार देख लीजिए या फिर कॉल कर लीजिएगा, जो कमेंट बॉक्स में नंबर लिखा रहेगा उस पर आप कॉल कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो नरसिंह सेकंड, ठीक है तृप्ति सही जवाब था वो। Abhijit C, Asif Kerala, C B, अभी तक एक भी बंदा सही नहीं गया है। नतेसा मुदालियर, इन्होंने इस पार्टी की स्थापना की थी, जिनके साथ में नायर साहब भी थे। इन्होंने मिलकर इन इस जस्टिस पार्टी की स्थापना की थी, क्योंकि जो साउथ इंडिया में आप लोगों को बता दूं मैं, जो ए और बी पर जा रहे हैं तो अब इनको हटा देना ऑप्शंस में, अब सी और डी में से कोई सा तुक्का लगाना, क्योंकि अभी सभी लोग तुक्के लगा रहे हैं, मुझे पता है। तो साउथ इंडिया में क्या हुआ था, जो ब्राह्मण वर्चस्व था सिविल सर्विसेज में, ब्राह्मण वर्चस्व था, तो इन्होंने एंटी ब्राह्मणिज्म और सोशलिज्म के लिए, एंटी ब्राह्मणिज्म और सोशलिज्म के लिए एक पार्टी स्टार्ट की थी, justice party, socialism. Justice party start की थी 1916 में, 1916 एग्जैक्ट में रिमेंबर नहीं कर पा रहा, 1916 या 1917 है, 1916 के आसपास से। और ये स्टार्ट की थी इन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी में, तत्कालिक समय का मद्रास प्रेसिडेंसी और वर्तमान में तमिलनाडु। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर, प्रतीक्षा तिवारी बिल्कुल सही जवाब दिया था। डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर थे। साउथ इंडियन मूवमेंट चला था, फिर एक द्रविड़ मूवमेंट, वो जस्टिस पार्टी डिसॉल्व होने के बाद ही स्टार्ट हुआ था। जस्टिस पार्टी 1916-17 के अराउंड बनती है। नतेसार मुदालियर और टीबी नायर जी जो हैं वो इसको, इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं, और फिर 1944 में ये पार्टी डिसॉल्व हो जाती है, समाप्त हो जाती है। एंटी ब्राह्मणिज्म और सोशलिज्म इनकी आइडियोलॉजी थी, इनकी मुख्य जो आइडियोलॉजी थी, उद्देश्य थे, वो थे एंटी ब्राह्मणिज्म को बढ़ावा देना और सोशलिज्म को बढ़ावा देना, क्योंकि ब्राह्मण काफी वर्चस्व में थे उस टाइम पर। टी एम नायर, हाँ नायर और नतेसा मुदालियर, इन्होंने इस पार्टी को स्टार्ट किया था 1917, 16-17 के अराउंड में किया था, तमिलनाडु, ठीक है, जो मद्रास प्रेसिडेंसी में इसकी स्थापना की थी, जो वर्तमान में तमिलनाडु का एरिया कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखें तो आता है, ये तो काफी इजी क्वेश्चन है। The temple of Deogarh near Jhansi and the sculptures in the temple at Garhwas near Allahabad remain important specimen of the. Jhansi के देवगढ़ मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वास मंदिर में बनी मूर्तियां किस कला के महत्वपूर्ण अवशेष है? Gupta art, Rashtrakutas art, art, Pallavas art और या मौर्यन आर्ट। काफी इजी क्वेश्चन है ये तो। देवगढ़ के मंदिर जो है झांसी के पास और इलाहाबाद के पास में गढ़वास टेम्पल है, गढ़वास मंदिर है, वो किस कला के महत्वपूर्ण अवशेष है? गुप्त कला, राष्ट्रकूट कला, पल्लव कला या फिर मौर्य कला। 1917 कंफर्म, ठीक है, एरोन क्रॉस।
Gupta's art, okay, C Vijay, C Pallav, B A, इसमें भी स्प्लिट हो गए सभी लोग। ये तो काफी इजी क्वेश्चन था यार। देवगढ़ का मंदिर जो है वो काफी फेमस मंदिर है। उसके बाद तिगवा का विष्णु मंदिर जो है वो, तिगवा का विष्णु मंदिर, भुमरा का शिव मंदिर, शिव मंदिर, इसके अलावा नचना कुठार का पार्वती मंदिर, ये काफी इंपॉर्टेंट टेम्पल्स है। और इन्होंने, मैं आप लोगों को हिंट कर दूं, टेम्पल जो बनाने की प्रथा है, मंदिर बनाने की प्रथा है, वो इन्हीं के द्वारा स्टार्ट की गई थी। तमिलनाडु मद्रास, ठीक है। गुप्त, गुप्त काल, मौर्य काल, ठीक है। तिगवा जबलपुर, हाँ तिगवा का विष्णु मंदिर। तो ये रिलेटेड है गुप्ता आर्ट, गुप्त कला से संबंधित है ये सभी मंदिर। और मंदिर बनाने की सबसे पहले जो प्रथा स्टार्ट की थी वो इन्होंने ही की थी, गुप्ता आर्ट, गुप्त, ठीक है। हाँ अब सभी लोग सही जा रहे हैं। तो इसका राइट आंसर था ए इस क्वेश्चन का। तृप्ति डी गलत, विशु गुप्ता आर्ट, ठीक है। समृद्धि ओझा सी गलत, पल्लव गुप्त सी, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था गुप्त आर्ट, गुप्त कला से संबंधित ये मंदिर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आता है, the greatest invention of Paleolithical people was. पाषाण काल के लोगों का सबसे बड़ा आविष्कार था, पेलियोलिथिकल पीपल की बात चल रही है यहाँ पर। व्हील, कॉपर, पॉटरी या फिर फायर। पाषाण काल, पूरा पाषाण काल की बात चल रही है। इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि क्या थी? पेलियोलिथिक पीपल, पेलियोलिथिक एज में। निशा पता नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। पिंकी ए ही wheel, Rinika D fire, fire आग, ठीक है, व्हील, ठीक है। तो पेलियोलिथिक पीपल, पेलियोलिथिक एज में सबसे बड़ा जो इन्वेंशन था वो था आग का आविष्कार, fire, the discovery of fire. जो व्हील, पहिए का आविष्कार हुआ था वो हुआ था मिजो नियोलिथिक से लेकर मिजोलिथिक से लेकर नियोलिथिक पीरियड के दौरान। नियोलिथिक ज्यादा बेटर रहेगा इसमें कहना।
नियोलिथिक पीरियड में या नियोलिथिक एरा में। कॉपर या तांबे का जो आविष्कार हुआ था वो सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर <coughs> ब्रॉन्ज इसको बोलेंगे, जिसको ब्रॉन्ज एज, और मिट्टी के बर्तन जो पोटरी है वो भी ब्रॉन्ज एज से रिलेटेड है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था फायर, अग्नि, आग का आविष्कार। व्हील या पहिए का आविष्कार नियोलिथिक पीरियड या नियोलिथिक एरा में हुआ था। कॉपर, तांबा या फिर पोटरी, मिट्टी के बर्तन जो है वो bronze age, Indus valley civilization संबंधित है ये। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था डी, फायर। काफी अच्छा क्वेश्चन था ये, ताम्र पाषाण युग। हाँ, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, तो आता है the term बत्ता इज एसोसिएटेड विथ, शब्द बत्ता निम्न, ये न है, निम्न से संबंधित है, मिलिट्री, रिलीजियन, ट्रेड या फिर रिवेन्यू। नवपाषाण काल में हुई थी फायर की, फायर की हुई थी पूरा पाषाण काल में। नव पाषाण काल में जो है वो पहिए का आविष्कार हुआ था। चालकोलिथिक पीरियड कॉपर, हाँ, या ब्रॉन्ज पीरियड भी कह सकते हैं इसे। ट्रेड, ओके, रेवेन्यू, बत्ता, एक साउथ इंडियन वर्ड है बत्ता। इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग बत्ता मिलिट्री, अच्छा ट्रेड से इसको रिलेट कर रहे हैं सभी लोग, रेवेन्यू या ट्रेड से, ठीक है। बत्ता, जो बत्ता है वो एक ईस्ट इंडियन कंपनी में चलता था वर्ड, साउथ इंडियन वर्ड था ये, और ये देते थे सैलरी के अलावा जो अदर एक्सपेंसेस है उसको देते थे ये बत्ता, कहते थे ना गुजारा बत्ता कितना लोगे, मतलब सैलरी के अलावा आप कितना रुपए एक्स्ट्रा लोगे, तो उसको बोलेंगे बत्ता। जो मिलिट्री थी वो अपनी सैलरी के अलावा अगर कोई मार्च पे है, कोई अगर मिशन पे, कोई अगर युद्ध पे गई हुई है, तो उनको एक्स्ट्रा पैसा मिलता था सैलरी के अलावा, उसको बोलते थे बत्ता। मिलिट्री, ठीक है, हाँ इसको भत्ता भी कहते थे, भत्ता भी कह सकते हैं इसको, बट्टा या भत्ता भी कह सकते हैं, बिल्कुल सही श्रद्धा।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था मिलिट्री, जो आपकी सैलरी के अलावा अदर एक्सपेंसेस के लिए आपको पैसा मिलेगा तो उसको भत्ता कहते थे या बट्टा कहते थे। अगला क्वेश्चन तो काफी इजी क्वेश्चन है। The famous Jain temples at Dilwara were built by. Dilwara के प्रसिद्ध जैन मंदिर इनके द्वारा निर्मित किए गए थे। गुप्ताज, चालुक्याज, परमार्स या फिर चोलाज। चोल, गुप्त, परमार या फिर चालुक्य, गलत लिख दिया थोड़ा सा। गुप्त, चालुक्य, परमार या फिर चोल। रेवेन्यू नहीं, रेवेन्यू नहीं है वो मिलिट्री है। लेवल बहुत टफ है क्वेश्चन का। हिस्ट्री के क्वेश्चन जो है वो टफ ही आते हैं। लास्ट टाइम के पेपर भी उठा के देख लीजिए आप, लास्ट जो चार पांच साल के देख लीजिए, वो हिस्ट्री के क्वेश्चन टफ ही आते हैं। और इस बार तो अब हटा दिए हैं एक्ट तीनों, तो हो सकता है हिस्ट्री जो पोर्शन थोड़ा बढ़ जाए। अब अभी तक तो पांच सात पांच सात क्वेश्चन आते थे, लेकिन अब हो सकता है बारह से पंद्रह पोर्शन कर दे, बारह से पंद्रह परसेंट कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर भीम फर्स्ट के एक सामंत थे जिनका नाम था विमल शाह। इन्होंने माउंट आबू पर्वत पर दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण कराया था, जो कि दिगंबर संस्था संबंधित है और ये संबंधित है सोलंकी वंश, सोलंकी डायनेस्टी कह सकते हैं इसको, या फिर गुजरात के चालुक्य। इस क्वेश्चन का राइट आंसर चालुक्य वंश गुजरात या फिर सोलंकी वंश, जिनके राजा थे भीम, उन्होंने, उनके सामंत थे विमल शाह, इन्होंने विमल शाह ने बनवाया था माउंट आबू के पर्वत पर। सर लेवल अच्छा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्वेश्चन का राइट आंसर था बी। तो आज का हमारा फिर हम सेशन बी हंड्रेड परसेंट, ठीक है, आज की सेशन हमारा यही कंप्लीट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर भी करें और Kautilya Academy का ऐप सब्सक्राइब करें। Thank you for watching it and God bless you all.